नमस्कार दोस्तों, aaosikhen चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं सिंगल कलर का एक बेहद खूबसूरत डिज़ाइन लाई हूँ। आप इसे जेंट्स स्वेटर में बनाइए, ये बहुत ही अच्छा लगेगा। लेडीज़ स्वेटर में, कार्डिगन में, जैकेट में, कोटी में बनाइए या बच्चों के स्वेटर में बनाइए, किसी भी प्रोजेक्ट में आप इसे अप्लाई करेंगे ये बेहद खूबसूरत लगेगा। बनाना बहुत ही आसान है और बनने के बाद बेहद खूबसूरत लगता है। डिज़ाइन बताने से पहले आपसे अनुरोध है कि यदि आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें। वीडियो और डिज़ाइन अच्छी लगे तो कृपया इसे लाइक करें, अपने फ्रेंड्स और फैमिली, फैमिली में शेयर करें। तो चलिए फ्रेंड्स, हम डिज़ाइन बनाते हैं। ये डिज़ाइन का पहला लाइन है और सामने से डिज़ाइन सामने की तरफ से डलेगा। तो यदि आपको अपने प्रोजेक्ट में फंदे बढ़ाने हो तो आप रॉन्ग साइड से फंदे बढ़ा लीजिएगा। तो ये डिज़ाइन का पहला लाइन है और सामने से, तो पहला फंदा हम स्लिप कर लेंगे, उनको अपनी ओर करेंगे, तीन फंदा हम उल्टा बुनेंगे, उनको दूसरी ओर करेंगे और पांच फंदा सीधा, एक, दो, तीन, चार, पाँच। तो पहला फंदा एज स्टिच है और इन्हीं आठ फंदों को हमें पूरी सिलाई में दोहराना है। उनको अपनी ओर करना है, तीन फंदा उल्टा, एक, दो, तीन, उनको दूसरी ओर करना है और पांच फंदा सीधा, दो, तीन, चार, पाँच, उनको अपनी ओर करना है, तीन फंदा उल्टा, एक, दो, तीन, उन दूसरी ओर पांच फंदा सीधा, एक, दो, तीन, चार, पाँच। तो इन्हीं आठ फंदों को दोहराते हुए हम पूरी लाइन कंप्लीट कर लेंगे। पांच फंदा सीधा बुनने के बाद चार फंदे बचे हैं तो उनको अपनी ओर करेंगे, तीन फंदा उल्टा और लास्ट फंदा एज स्टिच है, इसे हम सीधा बुन लेंगे। तो हमने आठ के मल्टीपल फंदे लिए और पांच फंदा एक्स्ट्रा, तो यहाँ पे चार फंदा लास्ट में बचा है और एक फंदा ये एज स्टिच। अब हम आ जाते हैं रॉन्ग साइड में। तो पहला फंदा हम स्लिप कर लेंगे, ऊन को दूसरी ओर करेंगे तीन फंदा सीधा, एक, दो, तीन। ऊन अपनी ओर। अब ये तीन फंदे हमने उल्टे बुने थे तो पीछे की तरफ से ये सीधे हो गए। अब देखिए ये पांच फंदे हमने सीधे बुने थे तो अब की हम इन्हें सिलाई में दो बार ऊन लपेटते हुए उल्टा बुनेंगे। सामने की तरफ से सीधा बुना था, रॉन्ग साइड से ये उल्टा हो जाएगा। तो पांच फंदे सिलाई में दो बार ऊन लपेटते हुए उल्टा। और फिर तीन फंदे सीधे हैं, तीन फंदा सीधा बुन लेंगे जिसे हमने सामने की तरफ से उल्टा बुना था। तो तीन फंदे सीधे, पांच फंदा हमने सामने की तरफ से सीधा बुना था। अब रॉन्ग साइड से पांच फंदे उल्टे हो जाएंगे जिन्हें हम सिलाई में दो बार ऊन लपेटते हुए उल्टा बुन लेंगे। पांच। तो फिर इन्हीं आठ फंदों को हम दोहराएंगे। तीन फंदा सीधा ऊन अपनी ओर और पांच फंदा सिलाई में दो बार ऊन लपेटते हुए उल्टा। तीन, चार, पाँच। ऊन दूसरी ओर तीन फंदा सीधा, एक, दो, तीन, ऊन अपनी ओर पांच फंदा सिलाई में दो बार ऊन लपेटते हुए उल्टा, दो, तीन, चार, पाँच। ऊन दूसरी ओर तीन फंदा सीधा, ऊन अपनी ओर पांच फंदा सिलाई में दो बार ऊन लपेटते हुए उल्टा, दो, तीन, चार, पाँच। ऊन दूसरी ओर चार फंदे बचे हैं तो तीन फंदा हम सीधा बुन लेंगे और लास्ट फंदा एज स्टिच है इसे हम उल्टा बुन लेंगे। तो हमने दो लाइन कंप्लीट कर लिया। अब ये हमारे डिज़ाइन का तीसरा लाइन है। तो पहला फंदा हम स्लिप कर लेंगे, उनको अपनी ओर करेंगे, तीन फंदा उल्टा है इसे हम उल्टा बुन लेंगे। उन दूसरी ओर अब देखिए पांच फंदे सिलाई में दो बार ऊन लपेटते हुए बुने गए थे तो इन्हें हम खोल लेंगे। अब इन्हें हम दो हिस्से में कर लेंगे, दो फंदा बाईं ओर, तीन फंदा दाहिनी सिलाई में। अब देखिए बाएं सिलाई वाला, बाएं हाथ वाला सिलाई हम ऐसे पीछे की तरफ से लाएंगे। देखिए पीछे की तरफ से ऐसे लाएंगे और इन तीनों फंदों में ऐसे डालेंगे और दाहिनी सिलाई को निकाल लेंगे। अब फिर देखिए हमारा तीसरा वाला फंदा ऊपर आ गया है। अब इन तीनों को हम एक, अब इन पांचों लपेटे हुए फंदे को हम एक साथ लेंगे और एक बार सीधा बुनेंगे। एक हुआ, उनको अपनी ओर किया दो, फिर इसी में एक बार और सीधा बुना तो देखिए तीन फंदे हो गए। उनको अपनी ओर किया ये चार और फिर इन्हीं पांचों में एक और सीधा बुन लिया तो ये देखिए पांच से हमारे पांच फंदे हो गए। एक, दो, तीन, चार, पाँच। अब इसको हम छोड़ देंगे। अब उनको अपनी ओर करेंगे, तीन फंदा उल्टा, एक, दो, तीन, उनको दूसरी ओर। अब लपेटे हुए पांच फंदे इन्हें हम खोल देंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच। और इन पांच फंदों को हम दो हिस्से में करेंगे, दो फंदा बाएं सिलाई में, तीन फंदा दाहिनी सिलाई में। अब बाएं सिलाई वाला फंदा, बाएं सिलाई को हम पीछे की तरफ, ये जो तीन फंदा है इनके पीछे की तरफ से ऐसे हम सिलाई डालेंगे और इन फंदों को हम ऐसे पलट देंगे। अब देखिए ये तीसरा फंदा हमारा ऊपर की तरफ आ गया। अब इन पांचों फंदों में हम एक साथ सिलाई डालेंगे और बैक लूप से एक सीधा फंदा बनाएंगे। देखिए एक हुआ, उनको अपनी ओर करेंगे, ये हमारा दूसरा फंदा हो जाएगा। फिर इन्हीं पांच फंदों में एक बार और सीधा फंदा बनाएंगे तो देखिए तीन फंदा हो गया। फिर उन अपनी ओर करेंगे, ये चौथा फंदा हो जाएगा। फिर एक बार सीधा बुनेंगे तो हो जाएगा पांच फंदा। तो हमने पांच से पांच फंदे बना लिए। अब इसको ऐसे छोड़ देंगे, उनको अपनी ओर करेंगे और तीन फंदा उल्टा बुनेंगे, एक, दो, तीन। उन दूसरी ओर पांच फंदा को खोलेंगे, पांचों फंदों को हमने खोल लिया। दो फंदे को बाएं सिलाई में, तीन फंदे को दाहिने सिलाई में करेंगे। अब बाएं सिलाई को हम पीछे की तरफ से ऐसे लाएंगे और इन तीनों फंदों में ऐसे पीछे की तरफ से सिलाई डालेंगे, दाहिनी सिलाई को निकाल लेंगे। अब फिर इन पांचों फंदों को एक साथ लेंगे और बैक लूप से यानी पीछे की तरफ से पांच फंदे बनाएंगे। एक, उन अपनी ओर, तीन, फिर उन अपनी ओर, फिर सीधा बुना, ये हो गए पांच फंदे। उनको अपनी ओर करेंगे। अब तीन फंदे उल्टे हैं, इन्हें हम उल्टा बुन लेंगे।
फिर से देखिए, उन दूसरी ओर करेंगे, लपेटे हुए पांच फंदों को हम खोलेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच। इन पांच फंदों को हम दो हिस्से में करेंगे, एक तरफ तीन फंदा रहेगा, दूसरी तरफ दो फंदा रहेगा। अब बाएं सिलाई को हम पीछे की तरफ से ऐसे लाएंगे और इन तीनों फंदों में ऐसे डालेंगे। दाहिनी सिलाई को निकाल लेंगे। अब फिर पांचों फंदों को एक साथ लेंगे और बैक लूप से सीधा बुनते हुए पांच फंदे बनाएंगे। एक, ये दो हुआ, तीन, उन अपनी ओर चार, पाँच। पाँच से हमने पांच फंदे गिरा लिए, बना लिए। अब फिर इन्हीं आठ फंदों को हमें दोहराना है। उन अपनी ओर तीन फंदा उल्टा, उन दूसरी ओर पांच लपेटे हुए फंदे को खोलेंगे, दो हिस्से में करेंगे, एक सिलाई में दो फंदा, दूसरी सिलाई में तीन फंदा। अब बाएं सिलाई को ऐसे पीछे की तरफ से लाएंगे और तीनों फंदों में ऐसे डालेंगे। दाहिनी सिलाई को निकाल लिया, पांचों फंदों को एक साथ लेंगे और बैक लूप से सीधा बुनते हुए देखिए एक फंदा हमने बना लिया, उनको अपनी ओर करेंगे, फिर एक और फंदा, तीन फंदा हो गया, फिर उनको अपनी ओर करेंगे चार, फिर एक और सीधा फंदा बनाएंगे तो पांच फंदा। अब लास्ट में चार फंदे बचे हैं तो उन अपनी ओर तीन फंदा उल्टा और लास्ट फंदा एज स्टिच है, इसे हम सीधा बुनेंगे। तो ये हमारा तीसरा लाइन कंप्लीट हुआ। अब हम आ जाते हैं रॉन्ग साइड में और ये हमारे डिजाइन का चौथा लाइन है। तो पहला फंदा स्लिप कर लेंगे, उन दूसरी ओर तीन फंदा सीधा, एक, दो, तीन, उन अपनी ओर पांच फंदा उल्टा, एक, दो, तीन, चार, पाँच। तो पहला फंदा एज स्टिच है और इन्हीं आठ फंदों को हमें पूरी सिलाई में दोहराना है। उनको दूसरी ओर करना है, तीन फंदा सीधा, उनको अपनी ओर, और ये हमने पांच फंदे बनाए थे तो इन्हें वापस हम उल्टा बुन लेंगे।
उन दूसरी ओर तीन फंदा सीधा, उन अपनी ओर पांच फंदा उल्टा। तो इन्हीं आठ फंदों को दोहराते हुए हम पूरी लाइन कंप्लीट कर लेंगे। तो हमने चौथा लाइन कंप्लीट कर लिया। अब ये हमारा पांचवा लाइन है। तो पांचवी लाइन में पहला फंदा स्लिप कर लेंगे, उनको अपनी ओर तीन फंदा उल्टा, उन दूसरी ओर पांच फंदा सीधा, उन अपनी ओर तीन फंदा उल्टा, उन दूसरी ओर पांच फंदा सीधा। तो इन्हीं आठ फंदों को हमें पूरी सिलाई में दोहराना है। पांच फंदा, तीन फंदा उल्टा बुनना है और पांच फंदा सीधा। पांच फंदा सीधा बुनने के बाद लास्ट में चार फंदे बचेंगे तो तीन फंदा उल्टा और चौथा फंदा एज स्टिच है, इसे हम सीधा बुन लेंगे। रॉन्ग साइड से पहला फंदा स्लिप कर लेंगे, उन दूसरी ओर देखिए तीन फंदे सीधे हैं, इन्हें हम सीधा बुन लेंगे। उन अपनी ओर अब देखिए पांच फंदे उल्टे हैं तो इन्हें हम सिलाई में दो बार ऊन लपेटते हुए उल्टा बुनेंगे। तो पहला फंदा एज स्टिच है और इन्हीं आठ फंदों को हमें पूरी सिलाई में दोहराना है। तीन फंदा सीधा, उन अपनी ओर पांच फंदा सिलाई में दो बार ऊन लपेटते हुए उल्टा। पांच फंदा लपेटते हुए उल्टा बुनने के बाद देखिए चार फंदा बचा बचे हैं तो तीन फंदा सीधा और लास्ट फंदा एज स्टिच है, इसे हम उल्टा बुन लेंगे। अब हम आ जाते हैं सामने की तरफ, तो पहला फंदा स्लिप कर लेंगे, उनको अपनी ओर करेंगे तीन फंदा उल्टा, उन दूसरी ओर अब देखिए पांच लपेटे हुए फंदे हैं, इन्हें हम खोल लेंगे और दो हिस्से में बांट लेंगे। बाएं सिलाई में दो फंदा और दाहिनी सिलाई में तीन फंदा। अब बाएं सिलाई को पीछे की तरफ से ऐसे सिलाई डालेंगे और इन तीन फंदों को हम पलट देंगे। देखिए हमने ट्विस्ट कर दिया। अब पांचों फंदों को हम एक साथ लेंगे और एक सीधा फंदा बनाएंगे, फिर उनको अपनी ओर, फिर इन्हीं पांच फंदों में एक और सीधा फंदा, तो तीन फंदा हो गया। फिर उन अपनी ओर, फिर इन्हीं पांच फंदे में एक और फंदा, फिर उन अपनी ओर, तीन फंदा उल्टा है, इसे हम उल्टा बुनेंगे। उन दूसरी ओर पांच सीधे लपेटे हुए फंदे, इन्हें हम खोल देंगे और दो हिस्से में कर लेंगे। बाएं सिलाई में दो फंदा और दाहिनी सिलाई में तीन फंदा। अब बाएं सिलाई को पीछे की तरफ से हम लाएंगे और तीनों फंदों में ऐसे पीछे की तरफ से सिलाई डालेंगे, दाहिनी सिलाई को निकाल लेंगे। अब देखिए ये हमारा फंदा पलट गया, तीन फंदे जो हैं वो पलट गए। अब इन तीन फंदा और दो फंदा, इन पांचों फंदों को एक साथ लेंगे और एक बैक लूप से एक सीधा फंदा बनाएंगे, फिर उनको अपनी ओर करेंगे, फिर इन्हीं तीन फंद पांच फंदों में एक और फंदा, तीन फंदा हो गया। फिर उन अपनी ओर करेंगे, इन्हीं पांच फंदों में बैक लूप से एक और सीधा फंदा बनाएंगे। तो पांच से हमने पांच फंदे बना लिए। अब इसे हम गिरा देंगे। तो इन्हीं आठ फंदों को दोहराते हुए हम पूरी सिलाई कंप्लीट कर लेंगे। आठ फंदा और चार लाइन का ये खूबसूरत सा डिज़ाइन है। मैं थोड़ा सा और बना लेती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, डिज़ाइन बनके तैयार है। आठ फंदों का और चार लाइन का रिपीटेड डिज़ाइन है। सामने से ये ऐसा दिखाई दे रहा है और पीछे से ऐसा। आशा है आपको पसंद आया होगा। तो यदि आपको मेरा ये डिज़ाइन अच्छा लगा हो तो कृपया इसे लाइक करें, अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर करें। Thanks for watching.